देखिए सर, ये हमारा KP 208 का पंप है और दो भैंसों का दूध निकालता है एक साथ में। सबसे पहले तो इसको यहाँ से 12-13 की चाबी लो और इसको यहाँ से ऑयल निकाल दो। अब ये देख रहे हो आप, देखो ये बिल्कुल काला हो चुका है तेल आपका। तो ये इससे क्या होगी, आपकी बत्तियाँ वीक हो जाएंगी और आपकी ब्लेड ही माइनस हो जाएगी, क्योंकि बत्तियों के द्वारा तेल जाता है। इस केस में हमें तेल बदलने की ज़रूरत है। दूसरा हमें क्या करना पड़ेगा, तो यहाँ से 12-13 की चाबी लेके ये इधर से और इसको बेंजो को खोल दो। ये 5 की एक एलंकी ले लो। ये खोलते हैं समय थोड़ा सा हल्का सा ध्यान रखें, इसका गैस कितना फटे, ऐसे हल्की चोट मार के इसे निकाल लो। एक इसके साथ पेपर लगा होता है, ये नहीं फटना चाहिए, ये फट जाए तो दोबारा लगाना पड़ेगा आपको काट के। ये 6 बोल्ट होते हैं। मार्केट से 3 टांग का पूलर मिल जाता है, इसको ऐसे लगाओ, ऐसे पूलर से ये निकाल लो कवर। देखो सर, ये निकालते समय ये कागज़ फट जाते हैं। अगर ये फट जाते हैं तो अपना 0.1 का कागज़, ये नॉर्मल अपना कागज़ ये लेके इसको दोबारा काट दो।
अब ये चलते चलते आपकी ये ब्लेड माइनस हो जाती है, तो इसके लिए हमें क्या करेंगे, ब्लेड नहीं निकाल देंगे। ये नई वाली ब्लेड लेके इसमें डाल देंगे। ये इसका साइज़ बराबर होता है, वो माइनस हो गया चलते चलते। अगर आपको ब्लेडों की ज़रूरत पड़ती है तो आप Falcon vacuum pump से ले सकते हैं। घुमा के देख लो कोई ब्लेड प्लस माइनस तो नहीं है, ये आपको ऐसे फ्री होना चाहिए। देखिए सर, अब अगर आपको ये पेपर निकालते हैं फट जाता है तो आपको ये कोई भी मार्केट से पेपर लेके ग्रीस से ऐसे थोड़ा सा लेके ऐसे चिपका के, ठीक है ना सर, ये चाकू लेके देखिए सर एक कवर लगा दिया इसका। अब इसका बैक कवर लग चुका है, इसके बेरिंग को ठोक दो ऐसे करके, या हथौड़ा लो। अब ये ऐसे घुमा के देखो आपका पंप फ्री है कि नहीं। अगर आपका पंप फ्री है तो ये बिल्कुल ये समझो आपको सही है। इसके बाद ये टिक्की लगा दो। ये पेपर आप लगाते समय ये देख लो आपका पेपर निकालते फटा तो नहीं है, अब फटा है तो दोबारा काट लगा दो रिटेनर। इसके बाद ये बत्ती खोली आपकी 10-11 की चाबी। जैसे आपने ये बत्ती खोली थी धागा चेंज कर दिया। इसके बाद बेंजू लगाओ, एक बार्सल पीछे एक साइड डालो, एक बार्सल पीछे, दो पीछे, दो आगे एक साइड, और इसको ये जो ये देख लेना इसमें ये वाले इस वाले में इसको लगाना है। ये हिलनी नहीं चाहिए, जब हिलती है तो ये समझो कि लूज है, तो ये पूरा टाइट हो गई है अब आपकी, ये भी टाइट है। अब जब इसका ऑयल चैम्बर लगाते हो तो आपको ये देख लेना चाहिए इसका गैसकेट कटा तो नहीं है। गैसकेट कटा तो काट के दोबारा लगाना पड़ेगा या मार्केट से मंगा के लगाना पड़ेगा।
ये ऑयल चैम्बर आपका टाइट हो चुका है। उसके बाद ये आपने ये बेंजू खोला था 8 का, इसको यहाँ इसमें लगा दो। 12-13 की चाबी लो। ब्लेड भी चेंज हो गया, ऑयल अब आपका ऑयल चेंज करते हैं। ये वाला ऑयल, साफ वाला ऑयल ले लिया और ये ऑयल विंडो के आधे तक डाल दो। अब आपका ऑयल डल चुका। ऑयल ये आपका ये लूज नहीं हो, जैसे अब मेरा लूज है तो यहाँ से तेल टपकता रहेगा, आपको पता भी नहीं लगेगी और तेल खाली हो जाएगा। इसको 12-13 की चाबी लेके इधर से टाइट कर दो, दूसरा इधर से टाइट कर दो, तीसरा ये वाला टाइट कर दो। ये आपके लीकेज वाले पॉइंट है। ब्लेड चेंज हो चुके, ऑयल चेंज हो चुका है, बत्ती चेंज हो चुकी। अब आप इसे इस्तेमाल कर सकते हो। और इस्तेमाल।